हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आप सबको गुड मॉर्निंग। I hope सब अच्छे होंगे। तो चलिए हम लोग चावल के आटा से मुलायम सॉफ्ट रोटी बनाते हैं फटाफट, दो मिनट में, दो मिनट में नहीं, पाँच मिनट में बनने वाला रोटी। तो सबसे पहले हम लोग देखिए कढ़ाई चढ़ा दिए, कढ़ाई में हम लोग पानी डाल दिए हैं। एक कटोरी आप चावल लेंगे तो एक कटोरी आप पानी डालिएगा। और पानी हम लोग डाल दिए हैं। उसके बाद हम लोग जीरा डाल दिए हैं, स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं। इसमें हम लोग चिली फ्लेक्स डालेंगे, चिली फ्लेक्स और फिर धनिया का पत्ता भी आप ऐड करें। इन सबको डालने के बाद चावल का आटा डाल करके अच्छे से हम लोग मिलाएंगे। ये खाने में रोटी बहुत ही सॉफ्ट रहता है। आप दो दिन भी रखेंगे ना तो भी आपका ये रोटी सॉफ्ट ही रहेगा और बनाने में तो बहुत इजी है। तो आप लोग अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए चावल का आटा हम लोग बना के घर में ही रखे थे, तो चावल को आटा को हम लोग डाल दिए इसमें, अच्छे से मिलाएंगे हम। तो आप लोगों को लग रहा होगा कि पानी तो ज़्यादा डाल दिए, रोटी कैसे बनेगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बस इसको चलाते रहेंगे तो पानी ऑब्जर्व कर लेगा अच्छे से और बिल्कुल आटा के जैसा हम लोग लोई बना लेंगे इसको, थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद में। ये देखिए, तो हम लोग दो आदमी हैं तो दो आदमी के लिए तो ज़्यादा बनाते नहीं हैं, छः सात रोटी में ही हम लोग का हो जाता है। तो हम लोग दोनों के लिए अब काफ़ी है। और मेरा आर्यन राज ये नहीं खाएँ क्योंकि इसमें हम चिली फ्लेक्स डाले थे। अब बेबी के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स स्किप भी कर सकते हैं। अब देखिए हम लोग तवा चढ़ा दिए हैं, लोइयाँ काट लिए अच्छे से। अब इसको हम लोग हल्के हाथों से बेलेंगे, ज़्यादा तेज़ दबा के नहीं बेलना है, हल्के हाथ से आटा लगा करके हम लोग बेलेंगे। आप चावल का ही आटा लगाइएगा, आप खाने वाला जो आटा नॉर्मल आटा रहता है ना वो लगाइएगा तो थोड़ा सा अच्छा से रोटी ना पिलाए, पर आप चावल का आटा डालिएगा तो बहुत अच्छे से रोटी अपने आप से ही घूमेगा और अच्छे से बेलाने लगेगा। तो आप चावल का आटा ही लगा करके बेलिएगा ऊपर नीचे। ये मेरा फर्स्ट रोटी था तो थोड़ा सा इसमें हल्का स्क्रैच आ गया है। तो आप नेक्स्ट रोटी देखिएगा बहुत अच्छे से बना है। ये देखिए दूसरा नेक्स्ट रोटी हम लोग बेल भी लिए हैं। ये देखने में इतना खूबसूरत रहता है रोटी, पूरा वाइट वाइट, देख करके ही मन लगेगा कि आपको जल्दी से हम इसको खा लें। तो अपने घर में बहुत इजी तरीके से बनाइएगा ज़रूर। अरे मेरा रोटी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करिएगा, और मेरे को तभी खुशी मिलेगी जब आप लोग कमेंट करिएगा, लगेगा हमको कि चलो मेरा बनाया हुआ किसी को पसंद आया, तो आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए एक रोटी हम लोग का बना लिए हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि chawal ka Roti फूलेगा कि नहीं फूलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग देख सकते हैं मेरा chawal ka Roti कितना अच्छा से फूल गया है। मेरे हस्बैंड तो इसको खा करके बहुत खुश हो गए थे। तो इस ठंडा में chawal ka Roti, चावल का बहुत सारा अलग-अलग तरह के बनते हैं, तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा ये chawal ka Roti easy तरीके से। अब देखिए दूसरा रोटी भी डाल दिए थे, तीसरा रोटी हम लोग बेल रहे हैं। इसी तरह करके सारे रोटियों को हम लोग बना लेंगे।
और इस ठंड में आप लोग नए नए क्या डिश बना रहे हैं कमेंट करके बताइएगा, ताकि आप लोग को बताया हुआ रेसिपी हम भी बना सकें। तो ये देखिए दूसरा तीसरा रोटी भी मेरा पक गया अच्छे से, फूलने वाला ही है। आप रोज़ रोज़ आटा का रोटी खा करके बोर हो गए होंगे तो chawal ke aate ka Roti बनाइए, सबको पसंद आ जाएगा। इतना अच्छा ये सॉफ्ट मुलायम वाइट कलर का रोटी रहता है। तो देखिए इसी तरह करके हम लोग सारे रोटियों को पका लेंगे। बहुत ही टेस्टी भी लगता है खाने में ये। आप कोई भी सब्ज़ी के साथ इसको आप सर्व करिएगा और इंजॉय करिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। बैंगन का सब्ज़ी, गोभी आलू का सब्ज़ी या फिर चिकन मटन के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं, उसके साथ में तो और भी चार चाँद लग जाएगा। तो और हम लोग चलिए सारा रोटी हम लोग बनाते हैं इसी तरह से। अब ये देखिए मेरा आर्यन राज है, शरारत कर रहे हैं बीच में आकर के कि मम्मा हमको भी बनाना है। तो ये बेल रहे हैं रोटी एक। बच्चे लोग होते हैं ना, मम्मा जो कर रही है वो हम भी करेंगे। तो ये देखिए ये भी बेल रहे हैं, बीच में आके मेरे साथ कॉमेडी कर रहे हैं, मेरा खाना बनाने में लेट कर रहे हैं। <laughs> तो ये देखिए तीसरा रोटी भी, चौथा रोटी भी हम लोग डाल दिए हैं, पक गया है अच्छे से। इसको हम लोग अच्छे से फुला लेते हैं, दोनों तरफ से सेक लेते हैं अच्छे से। आपको रिफाइंड डालने मतलब रिफाइंड यूज करें या तो फिर घी डालने मन है तो घी यूज करें, आप लोग को जो इच्छा है वो डालें। मैं हम तो घी नहीं डालें क्योंकि ठंड के दिन में घी जम जाता है, गर्मा गर्म खाइएगा तभी घी अच्छा है। तो पाँच दस मिनट के बाद हम लोग खाएंगे, इसकी वजह से थोड़ा हम लोग रिफाइंड यूज कर रहे हैं। ये देखिए दोनों तरफ से हम लोग सेक लिए हैं। आप घी से बनाइएगा तो और भी टेस्टी लगेगा क्योंकि घी का स्वाद ही अलग ही होता है। आप लोग मेरा यदि घी का देखना चाहते हैं तो हम वीडियो में पीछे का वीडियो हम डालें कि घी इजी तरीके से घर में कैसे बनाया जाए और बहुत सारा कैसे बने। तो देखिए सारी रोटियां मेरा बन चुका था और इसको हमको हम सर्व करके दिखा रहे हैं। हम बनाए हैं इसके साथ बैंगन, आलू और मटर का सब्जी। तो ये देखिए हस्बैंड का हम खाना निकाल लिए हैं। तो आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी तरह का आपको नए नए डिशेस के साथ में आपको नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। तब तक के लिए आप सबको बाय। एंजॉय करिए आप लोग सबको और ठंडे में अपना ध्यान रखिए और अच्छे से रहिए। जय श्री राम आप सबको। कल बाईस तारीख है तो बाईस तारीख के लिए आज सब बोल जय श्री राम।